Vaishnavi Easy Life में आप सबका स्वागत है। आज मैं चौलाई का लड्डू बनाऊंगी। ये फूली हुई चौलाई है, इसे कहीं राजगिरा भी बोलते हैं, कहीं रामदाना भी बोलते हैं। आप पहचान लें जिस नाम से आप जानते हो। इसका लड्डू खाने में बहुत अच्छा लगता है। गुड़ के साथ बनाऊंगी। डेढ़ सौ ग्राम ये चौलाई है यानी राजगिरा, तीन सौ ग्राम गुड़ ली हूँ। और ये सौंठ पाउडर है, हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है ठंडियों में, जो अदरक सुखा के पाउडर बनता है। दो चम्मच घी है। अब हम बनाएंगे। गैस पे हम कढ़ाई रख दिए हैं। अब ये जो दो चम्मच घी है इसमें डाल देंगे। घी को थोड़ा पिघलने देते हैं। अब हम इसमें गुड़ डाल देंगे। घी पिघल गया है। गुड़ का बहुत छोटा टुकड़ा नहीं किए हम, फिर भी ये आसानी से गल जाएगा, क्योंकि गैस एकदम लो फ्लेम पे आप रख दें। और कढ़ाई गरम है, इसी कढ़ाई के गरम होने से धीरे-धीरे पिघल जाएगा ऐसे। अभी गुड़ मेल्ट कर ले रहे हैं। गैस एकदम लो फ्लेम पर है, बिल्कुल स्लो है, इसलिए गुड़ जलेगा नहीं। अगर गैस तेज कर देंगे तो गुड़ जल जाएगा। इसमें हम एक चम्मच भर के पानी डाल दे रहे हैं। इससे ज़्यादा पानी ना डालें, ताकि ये गुड़ जो है आसानी से सारे इसके डली गल जाएं। इसको हम एकदम अच्छी तरह से गला ले रहे हैं। गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट हो गया, आप सब देख पा रहे होंगे। गुड़ को मेल्ट ही करना है, क्योंकि इसमें पानी नहीं डालना ज़्यादा, एक ही चम्मच डालना है। अब ये सोंठ पाउडर डाल दे रहे हैं। मैं गैस ऑफ कर दे रही हूँ। गैस ऑफ कर दिए हैं। इसको मिक्स कर दे रहे हैं। गैस ऑफ करके ये जो राजगिरा है यानी चौलाई, इसमें डाल देंगे। दूसरे बर्तन में डालेंगे, जल्दी ठंडा हो जाएगा। डालकर हम अच्छी तरह से इसे मिक्स करेंगे बहुत बढ़िया से। पहले हम मिक्स कर ले रहे हैं इसको अच्छी तरह से। इसमें हम चौलाई मिक्स कर लिए बढ़िया से। अब इसे हम बांध लेंगे। इसमें आप ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं जो पसंद करते हो। इसको अब हम बांध लेंगे। थोड़ा सा आप हाथ में पानी लगाएं। पानी मैं यहाँ रख ले रही हूँ। बगैर पानी लगाए हाथ में चिपक जाता है। हाथ थोड़ा आप पानी से गीला कर लें, और अगर पानी नहीं लगाएंगे तो पूरा हाथ में पकड़ लेगा दाना इसका। आप लड्डू ऐसे बना लें, बाइंड कर लें अच्छी तरह से। साइज अपने हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हैं, जितना बड़ा छोटा चाहें आप।
बहुत अच्छे तरीके से लड्डू बन जाता है, बहुत झटपट बनता है। ये देखें कितना बढ़िया लड्डू है। ये खाने में बहुत अच्छा होता है। आप मूंगफली भी डाल सकते हैं, कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, पर गुड़ और सौंठ से बहुत अच्छा लगता है। ठंडियों में सौंठ गर्म होती है, हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। अब मैं दो लड्डू बना ली, इसी तरह से बाकी के जितना है हम बना ले रहे हैं। सारा लड्डू हम बना के तैयार कर लिए, झटपट बन जाता है लड्डू। आप ये फूला हुआ चौलाई बाज़ार से लाएँगे तो बहुत जल्दी बनता है। अगर आपको फूला हुआ भुना हुआ ना मिले तो घर पे ले आकर आप भून सकते हैं। अच्छी तरह से लड्डू बन जाता है। चाशनी बनाए बढ़िया से तो बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती। थोड़ा गरम गरम इसे लड्डू को सेप दे, हाथ में पानी लगा के, तो कोई दिक्कत नहीं होता। और ये खाने में बहुत अच्छा लगता है। इसे बना के एक डेढ़ महीना तक आसानी से रख सकते हैं। एयर टाइट कंटेनर में ख़राब नहीं होता ये। अगर हमारा ये cholai ke laddu के वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक या शेयर ज़रूर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन बटन भी दबा लें ताकि नई रेसिपी आप तक सबसे पहले और आसानी से पहुंच जाए।